दवाइयों की जानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जैन एजुकेशन चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए दवाइयों की जानकारी सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। आज हम बात करेंगे S N fifteen plus tablet के बारे में। S N fifteen plus tablet के क्या यूज़ है, क्या उपयोग है, आखिर डॉक्टर कौन कौन से बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट में इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब कर सकता है और इस टैबलेट के क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर आप इसका उपयोग करते हैं तो, और इस टैबलेट के उपयोग करते टाइम कौन कौन सी सावधानियाँ रखनी चाहिए, किन लोगों को इस टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहिए और इस टैबलेट के बारे में पूरी डिटेल से हम बात करने वाले हैं। दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं इस टैबलेट के उपयोग के बारे में, कौन-कौन सी बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट में डॉक्टर इस टैबलेट को प्रिस्क्राइब कर सकता है। SN 15 plus एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जो कि शरीर में अगर शॉर्ट टर्म पेन हो रहा है या दर्द हो रहा है, इन्फ्लामेशन हो रहा है या सूजन आ गई है, तब इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है या डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब कर सकता है। शरीर में किसी भी प्रकार का अगर दर्द हो रहा है तो उसको कम करने के लिए इस टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। अब इसके अलावा भी कौन-कौन सी सिचुएशन में इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं। डाइक्लोफेनिक एक एनाल्जेसिक ड्रग है और serratiopeptidase जो कि एक एंजाइम है। डाइक्लोफेनिक का उपयोग बुखार के लिए उपयोग कर सकते हैं इसको, सिर दर्द, अर्थराल्जिया, मियाल्जिया और इसके अलावा दांत का दर्द, सर्जरी के बाद अगर दर्द होता है तो उसके ट्रीटमेंट में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा osteoarthritis, rheumatoid arthritis, इसके अलावा गाउट के ट्रीटमेंट में भी इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इन सभी में क्या हो रहा है, पेन होने लगता है, तो उस पेन को कम करने के लिए, दर्द को कम करने के लिए इस टैबलेट का उपयोग किया जा सकता है। अब बात करते हैं इस टैबलेट के बारे में और डिटेल से जान लेते हैं इसके क्वेश्चन क्या है, कैसे यूज़ करना है और क्या इंग्रेडिएंट है इसके अंदर। सो, यहाँ पर serratiopeptidase and diclofenac potassium tablet इस टैबलेट का जेनेरिक नेम है। इसके अंदर ये एक्टिव इंग्रेडिएंट है। SN 15 plus इस टैबलेट का ब्रांड नेम है। अब यहाँ पर इसके अंदर कंटेंट की बात करते हैं। Each enteric coated tablet content, तो इसके अंदर जितनी भी टैबलेट है ये सारी टैबलेट एंटेरिक कोटेड टैबलेट हैं। तो यहाँ पे कंटेंट की बात करें तो serratiopeptidase as per Indian pharmacopoeia ten M G present होता है। डाइक्लोफेनिक पोटेशियम जो कि ब्रिटिश फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग है और ये फिफ्टी एम जी प्रेजेंट होता है। कलर इसके अंदर टार्ट्राजीन है और स्टोरेज कंडीशन की बात करें तो store below 25 degree centigrade, 25 degree centigrade से कम टेम्परेचर पर ही इसको स्टोर करके रखना है। Protects from light and moisture, और इसको लाइट से बचा के रखना है, मॉइस्चर से बचा के रखना है, क्योंकि कुछ ऐसी ड्रग्स होती है जो मॉइस्चर की वजह से भी ख़राब हो जाती है या लाइट की वजह से ख़राब हो जाती है, वो लाइट सेंसिटिव होती है। अब बात करते हैं इसके शेड्यूल के बारे में, कॉशन के बारे में। तो ये जो दवाई है, ड्रग है, टैबलेट है, ये शेड्यूल एच की ड्रग है।
वार्निंग क्या है? To be sold by retail on the prescription of a registered medical practitioner only. आप इस टैबलेट को, मेडिसिन को बिना डॉक्टर की सलाह के कहीं से भी नहीं ले सकते हैं और आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। कोई भी दवाई हो आपको डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही यूज़ करनी चाहिए, वरना आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। अब बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरिंग के बारे में और मार्केटिंग के बारे में। तो इसको Serum Institute of India Limited जो है ये इसको मार्केट करती है और मैन्युफैक्चरिंग करती है इसकी रूबी ऑर्गेनिक पीवीटी एलटीडी। अब इस टैबलेट के बारे में हम जानते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं अगर आप इस टैबलेट को यूज़ करते हैं तो। So S N fifteen plus tablet के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, इनके लिए मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर ये जो साइड इफ़ेक्ट आपको लॉन्ग टाइम के लिए देखने को मिले तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लीजिए। इसके जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट है जैसे कि नोजिया, वॉमिटिंग यानी आपको उल्टी जैसा फील हो सकता है, हार्ट बर्न हो सकता है, स्टमक पेन हो सकता है, इंडाइजेशन, डायरिया और लॉस ऑफ एपेटाइट। और ये जो टैबलेट जो कि एक एनाल्जेसिक ड्रग है, एनएसआईडी ड्रग है, आप इसको बिना फूड के नहीं लेवे, खाना खाने से पहले आप इसको कंज्यूम नहीं करें, खाना खाने के बाद ही इसका यूज़ करें, वरना आज जो स्टमक पेन हो सकता है। अब बात करते हैं इसके वर्किंग के बारे में, आखिर ये अपने जो एक्शन है बॉडी में कैसे शो करती है या कैसे काम करती है ये ड्रग। तो यहाँ पर दो मेडिसिन है जो कि कॉम्बिनेशन में है, एक है डाइक्लोफेनिक और दूसरी है serratiopeptidase. Diclofenac एक non steroidal anti inflammatory drug है जो कि कैसे काम करती है, blocking the release of certain chemical messenger. कुछ ऐसे केमिकल मैसेंजर होते हैं जिनकी वजह से शरीर में पेन होता है, दर्द होता है, इन्फ्लामेशन होता है या रेडनेस हो जाती है, तो उन केमिकल मैसेंजर को ये ब्लॉक कर देती है डाइक्लोफेनिक, जिसकी वजह से पेन नहीं होगा, रेडनेस नहीं होगी, स्वेलिंग नहीं होगी। दूसरा यहाँ पर serratiopeptidase है जो कि एक एंजाइम है, ये कैसे काम करता है, जिस साइड पर पेन होता है या इन्फ्लामेशन होता है वहाँ पर एबनॉर्मल प्रोटीन बनने लगता है, तो उस एबनॉर्मल प्रोटीन को बनने से रोकेगा serratiopeptidase. तो कुछ इस तरीके से ये जो टैबलेट है कॉम्बिनेशन में ये काम करती है। अब बात करते हैं किन किन लोगों को इस टैबलेट का यूज़ करने से पहले सावधानियां रखनी चाहिए या उनको यूज़ करने से पहले डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। तो जो प्रेग्नेंट वीमेन है और ब्रेस्ट फीडिंग मदर है उनको एक बार डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए इसका यूज़ करने से पहले। इसके अलावा जिनको किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या लीवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उनको भी इस दवाई का यूज़ करने से पहले, इस मेडिसिन का यूज़ करने से पहले डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। और दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। आप एक बार डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं, फार्मासिस्ट से भी कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। सो फ्रेंड्स, आज हमने बात किया SN 15 plus tablet के बारे में, इसके uses, side effect, mechanism action, किस तरीके से ये काम करती है और क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, पूरी डिटेल से हमने आपको बताया है। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही ऐसे वीडियो मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.